लोकप्रियता के शुत्र, कोई व्यक्ति अगर लोकप्रिय बनना चाहे, कि मुझे फेमस होना है, समाज में, परिवार में, देश में, विश्व में, तो लोकप्रिय बनना है, लोकप्रिय कैसा, गलत अर्थ में नहीं, अच्छे अर्थ में, अच्छे इंसान के रूप में, एक परमारती के रूप के अंदर अच्छा बनने को लोकप्रियता कहते हैं, ये लोकपुरियता हासिल करने के कई सुत्र हो सकते हैं लेकिन मुख्यों मैं पांच सुत्र आपको बताना चाहता हूँ पहला तो है भावक किरिया भावक किरिया का अरत होता है वर्तमान में जीना कोई भी काम करो वर्तमान में रहो remain in the present because जो कल है उसका कोई अस्थित्व नहीं yesterday has gone away, tomorrow never comes and the moment of the present is with us to do something जितना हम वर्तमान के अंदर जीएंगे तब हम ददचित हो जाएंगे और वो कारी अच्छा होगा इसको दाशनिक बासा में भावक किरिया कहते हैं हम भावक किरिया करने लग जाते हैं तो प्रजेंट में जीते हैं भावक किरिया प्रतिकिरिया विरती किसी व्यक्ती ने हमारी किरिया करी यानि हमको गाली दिया, गलोज दिया, तिर्शकार दिया तो उसका जवाब मत दो, उसकी उपेक्षा करो और तीसरा जो सुत्र है बहावक किरिया प्रति किरे विरति मैत्री समस्त जीवों के लिए 84 लाग जीवा योनियों को मित्र समझो कि सभी मेरे मित्र हैं मेरा कोई दुश्मन नहीं है मैत्री मित्वाशन व्यक्ति को उतना ही बोलना चीए जितना आफशक हो शेश हम है उसको मौन डरना चीए जो वाचाल होता है जो अधिक बोलता है उसे जूट भी बोला जाता है रागवेश हो जाता है कले भी हो जाती है तो मित्वाशन व मिताहार भोजन से हमारा सरीर चलता है तो भोजन भी हित मित रित लेना चाहिए इस प्रकार जो ये मुख्य पाँच रूप से पाँच सूत्र का जो पालन करता है वह लोकप्रियता आसिल कर सकता है झालन कर सकता है